Hello and welcome to Competology Academy, myself Vidyanand Singh और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि China ने एक लॉ पास की है जो कि काउंटर करेगा फॉरेन sanctions पे। तो बेसिकली यहाँ पर देखा गया है ग्लोबल पॉलिटिक्स में कि जब भी sanctions लगाए जाते हैं तो छोटे कंट्रीज़ पे या रोग कंट्रीज़ पे us, यूरोपियन यूनियन, इन दोनों के तरफ से बेसिकली सैंक्शन लगाए जाते हैं और कभी-कभी इसमें कनाडा भी पार्टिसिपेटरी रहता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर EU, नेटो ये सब मिलकर sanctions लगाते हैं और ये sanctions एक्चुअली होते हैं कि अपनी बात मनवाने के लिए लगाई जाती है। तो China ने उसे काउंटर करने के लिए कैसे बिल पास किया है, क्या उसके अप्रोच है, किस तरह से वो काउंटर करने की कोशिश करेगा, इन सब चीज़ों को आइए देखते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले ये मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचती रहे और हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलरली लाते रहते हैं तो आपको उसकी जानकारी मिलती रहेगी। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर China ने ये लॉ पास किया है to defuse the US and EU pressure. तो हमेशा China को us और EU, जैसा कि अभी हमने बात की, प्रेशराइज करते रहता है ट्रेड को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, हांगकांग में जो डेमोक्रेसी के लिए प्रोटेस्ट चल रही है उसको लेकर, या फिर ह्यूमन राइट्स वियोलेशन जो होते रहते हैं झिनजियांग प्रोविंस में उसको लेकर। तो यहाँ पर बेसिकली इन सब जगहों पर अपनी बातें मनवाने के लिए कि EU या यूनाइटेड स्टेट्स या यूएन क्या समझता है, क्या चाहता है और यहाँ पर इन सब मुद्दों को कैसे हैंडल करना चाहिए, इन सब चीज़ों को लेकर बहुत सारे sanctions कभी चाइनीज़ कंपनी पर लगाए जाते हैं, कभी चाइनीज़ गवर्नमेंट पे, कभी चाइनीज़ ऑफिशियल्स पे। तो इन लोगों को काउंटर करने के लिए जब भी यहाँ पर अगर ऐसे sanctions लगेंगे तो अब एक लीगल बेसिस रहेगा China के पास इस बिल के पास होने के बाद कि वो भी इन पे काउंटर sanctions लगा सके, या फिर इनके पास ये लीगल बेसिस होगा कि वो उस sanctions को कम्प्लीटली वियोलेट करे। हालांकि इन्होंने बहुत बार पहले भी वियोलेट किया है, लेकिन उस केस में होता क्या था कि और टफ sanctions लग जाते थे। तो इन सब चीज़ों को डिफ्यूज़ करने के लिए और काउंटर करने के लिए ये लॉ पास किया गया है और ये एक लीगल टूल है जो कि रिटेलिएटरी मेजर्स को रेगुलेट करेगा। और यहाँ पर फॉरेन sanctions जैसे ही लगेंगे China पे तो China किस तरह से रिटेलिएट करेगा, ये मेजर्स उसमें डिलीनिएटेड है और ये इसको एक लेजिटिमेसी, मतलब China ऐसा नहीं है कि कुछ भी कह दिया किसी ने, किसी पॉलिटिशियन शी जिनपिंग ने कुछ कह दिया कि हाँ इन्होंने सैंक्शन लगाया तो हमें ये करना चाहिए, वैसा नहीं। अब एक प्रॉपर पाथ रहेगा, एक प्रॉपर फॉलो करने के लिए टूल रहेगा कि इस तरह से हमें अप्रोच करना है इस सैंक्शन में, और उसे एक लेजिटिमेसी दी गई है और वो प्रिडिक्टेबल भी रहेगा। यानी कि जब भी यूनाइटेड स्टेट्स और EU sanctions लगाना चाहेंगे China पे, तो उन्हें ये चीज़ पता रहेगा कि अगर हमने sanctions लगाया तो China क्या कर सकता है। तो ये एक प्रिडिक्टेबिलिटी रहेगी जो कि इन्हें डेटर करेगा sanctions लगाने से कि हमें sanctions लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। ये सारी चीज़ें, ये जब प्रिडिक्टेबल हो जाएगा कि China का क्या रिटेलिएशन रहेगा तो सोच समझ कर करेंगे। इसलिए China ने ये बिल पास किया है। यहाँ पर देखिए, National People's Congress, National People Congress China की एक कमेटी है, स्टैंडिंग कमेटी, जो कि 14 मेंबर्स की है और इन्होंने ही ये बिल पास किया। अप्रैल में इन्होंने बिल को ड्राफ्ट किया और इसकी बात जी जिनपिंग ने नवंबर में ही शुरू कर दी थी। एक्चुअली हुआ क्या था कि जी जिनपिंग पे जब और China पे जब आरोप लग रहे थे कोविड नाइन्टीन को लेकर और कोरोना वायरस के उत्पत्ति को लेकर कि उसका ओरिजिन कहाँ है, क्या है, और वुहान वायरस कहा जा रहा था, वुहान की लैब पे बार बार इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे और वहाँ पर इनके ऊपर इंक्वायरी बिठाने की बात हो रही थी और इंक्वायरी बैठ भी गई है यूनाइटेड स्टेट्स के तरफ से। तो उसके बाद इन्होंने हेस्ट में ये बिल पास किया है। तो इसी को लेकर जी जिनपिंग नवंबर 2020 में ये बात कही कि हमें एक लॉ पास करना चाहिए। कम्युनिस्ट पार्टी के मीटिंग में इन्होंने ये कहा कि हमें एक लॉ पास करना चाहिए जो कि एक लीगल means होगा to defend Chinese sovereignty, security and interest. तो सोवरेनिटी इनकी कहाँ पर आती है, तो ये बात करते हैं सोवरेनिटी के लिए कि हमारा हांगकांग है, जिनजियांग है और इन सब जगहों पर जो इंटरफेरेंस हो रहा है वर्ल्ड वाइड दूसरे कंट्रीज का, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये स्टेटमेंट नहीं आना चाहिए, ये हमारा इंटरनल मैटर है और ये हमारी सोवरेनिटी पे अटैक है। तो यहाँ पर जो इनकी सोवरेनिटी को ये लोग कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, इसके लिए इन्हें लीगल means चाहिए था। सिक्योरिटी की बात करते हैं, ये सिक्योरिटी का इशू इनका कहाँ आता है, तो ताइवान को लेकर, साउथ China सी को लेकर ये लोग उसे सिक्योरिटी इशू मानते हैं कि ताइवान में जो इंटरफेरेंस हो रही है यूनाइटेड स्टेट्स के तरफ से, या साउथ China सी में यूनाइटेड स्टेट्स के युद्धपोत चले आते हैं, या फिर अभी ब्रिटेन का युद्धपोत जा रहा है वहाँ पे, तो इन सब चीज़ों को लेकर इन्होंने कहा कि ये हमारा सिक्योरिटी इशू है, तो यहाँ पे हमें उसके लिए भी लॉ चाहिए और अपने ट्रेड और इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए अगेंस्ट the foreign parties. तो फॉरेन पार्टीज में बेसिकली इनका कहने का मतलब था यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन। और अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि इंडिया ने भी बहुत सारे चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया, टिकटॉक हो गया और बहुत सारे ऐप्स थे। तो इन सब चीज़ों को लेकर इन्होंने एक लीगल means तैयार किया है, एक लेजिस्लेशन तैयार किया और उसे पास किया।
कि हम ये रिटेलिएटरी मेजर लेंगे और अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर ये जो चौदह मेंबर्स की, फोर्टीन मेंबर्स की जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है, यही बेसिकली जो भी लॉ होते हैं उसे ड्राफ्ट करती है, उसे पास करती है। तो यहाँ पर तीन रीडिंग का प्रोविजन रहता है, जिसका कि पहला रीडिंग अप्रैल में हुआ, सेकंड रीडिंग इसका जून में हुआ और इन्होंने 10 जून को ही सेकंड रीडिंग के बाद ही ये बिल पास कर दिया। लेकिन यहाँ पर थर्ड रीडिंग का भी प्रोविजन हुआ करता था जो कि इन्होंने रीडिंग की नहीं। 8 जून को इनकी सेकंड रीडिंग हुई थी और 8 जून को सेकंड रीडिंग होने के बाद 10 जून को इन्होंने विद इन टू डेज ये बिल पास कर दिया और यहाँ पे कह दिया कि ये अब लॉ है, अब जस्ट जी जिनपिंग को इस पे साइन करना है और ये लॉ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये बहुत ही हेस्ट में पास किया गया और इसके पीछे का एक मेन कारण माना जा रहा है कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने अभी जो ऑर्डर दिया है अपने इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को और दूसरे एजेंसीज को कि आप 90 डेज के अंदर ये इंक्वायरी करके बताइए कि कोरोना वायरस का ओरिजिन क्या था, वो वुहान लैब से निकला कि नहीं निकला, उसके पीछे किसका हाथ है और इसके पीछे का सारा सर्कमस्टेंसेस क्या है। और तो इन सब चीज़ों को लेकर भी China थोड़ा सा डरा हुआ है और ऊपर से बौखलाया हुआ भी है, क्योंकि ग्लोबली उसे टारगेट किया जा रहा है, चाहे यूरोपियन यूनियन हो, चाहे इंडिया हो, चाहे us हो, कुछ छोटे मोटे कंट्रीज़ को छोड़कर। और सबसे ज़्यादा आउटस्पोकन यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड नज़र आ रहा है। इसीलिए ये लेजिस्लेशन पास किया है China ने ताकि ये इन सब चीज़ों को काउंटर कर सके लीगल means के थ्रू। अब यहाँ पर देखिए, यूनाइटेड स्टेट्स और इसके एलाइज जो हैं सो इंक्रीजिंगली चाइनीज ऑफिशियल्स को सैंक्शन करते रहते हैं। जब इन्हें तिब्बत का इशू नजर आया तो इन्होंने तिब्बत के जो ऑफिशियल्स थे उन्हें पे सैंक्शन लगा दिए। जिनजियांग का इशू आया तो उधर के ऑफिशियल्स पे इन्होंने सैंक्शन लगा दिए। और जब सिक्योरिटी लॉ पास हुआ जो कि प्रो डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट को कुचलने के लिए था लास्ट ईयर, तो इन्होंने एनपीसी जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है China का, उसके 14 मेंबर्स को ऑल टुगेदर एक साथ सैंक्शन कर दिया, उनके ट्रेवल पे, यूनाइटेड स्टेट्स आने जाने पे और इन सब चीज़ों पे ऑल टुगेदर एक साथ सैंक्शन कर दिया, क्योंकि इनका कहना था कि ये डेमोक्रेटिक फ्रीडम और पॉलिटिकल फ्रीडम जो है उसको कर्टेल करता है, उसको रोकता है हांगकांग में, और ये इलीगल कन्फाइनमेंट को प्रोत्साहित करता है, यानी कि बिना किसी कोर्ट के, बिना किसी ट्रायल के वहाँ पर जो भी क्रिटिसाइज करेंगे चाइनीज़ गवर्नमेंट को और उनके पॉलिटिकल मूव्स को, उन्हें डायरेक्टली जेल में डाल दिया जाएगा और उन्हें एक्स्ट्राडाइट कर दिया जाएगा हांगकांग से China में। तो इन सब चीज़ों को लेकर एनपीसी के 14 मेंबर्स को us ने सैंक्शन कर दिया और बाद में फिर us के साथ साथ EU ने भी सैंक्शन कर दिया। और इसी को लेकर China ने काउंटर सैंक्शन किया us ऑफिशियल्स को और EU के ऑफिशियल्स को और बहुत सारे पॉलिटिशियंस को भी इन्होंने सैंक्शन कर दिया। लेकिन इसके पीछे पहले यहाँ पर कोई लीगल means नहीं था, कोई लीगल प्रोसेस नहीं था जिसके थ्रू कि China इन्हें सैंक्शन करता। ये जस्ट उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू कर दिया सैंक्शन। लेकिन अब इनके पास ये बिल पास होने के पास एक लीगल means रहेगा जिसके थ्रू कि ये इन्हें सैंक्शन कर सकते हैं। अब यहाँ पर वॉशिंगटन ने बहुत सारे कंपनीज को भी China के टारगेट किया, जैसे कि अभी हमने पिछले वीडियो में देखा था, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि यहाँ पर वॉशिंगटन ने 59 कंपनीज ऐसे हैं जिनको कि सैंक्शन कर रखा है यूनाइटेड स्टेट्स में। और उसके बाद यहाँ पर उन्होंने जब ईरान और नॉर्थ कोरिया पे यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगाया था, लेकिन वहीं पर हुआवे और ZTE ने यहाँ पर 5G technology और 4G technology की सप्लाई करनी चालू कर दी, जबकि ये दोनों कंट्रीज सैंक्शन थे और यूनाइटेड स्टेट्स ने क्लियर कट कहा था कि इन दोनों कंट्रीज के साथ कोई भी कंपनी ट्रेड नहीं कर सकती, यहाँ से ऑर्डर नहीं ले सकती है, यहाँ पर इक्विपमेंट सप्लाई नहीं कर सकती है। और जैसे ही हुआवे और ZTE ने यहाँ पर सप्लाई किया तो वाशिंगटन ने इन दोनों कंट्रीज को सैंक्शन कर दिया और इस सैंक्शन से China बहुत खफा हुआ और उनका कहना है ये लॉन्ग आर्म जुरिस्डिक्शन है। लॉन्ग आर्म जुरिस्डिक्शन का मतलब ये होता है कि जो आपकी जुरिस्डिक्शन में नहीं है, जैसे कि आप देखिए ना China यूनाइटेड स्टेट्स की जुरिस्डिक्शन में है, ना ईरान है, ना नॉर्थ कोरिया है, ना ही हुआवे और ZTE US की कंपनीज हैं कि उन पे China के अलावा कोई और कंट्री यूनाइटेड स्टेट्स हो या यूरोपियन यूनियन हो अपनी अथॉरिटी दिखाए अनटिल एंड अनलेस वो वहां पे वर्क नहीं कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर कंपनी थी China की, वो इक्विपमेंट सप्लाई कर रही थी ईरान को और नॉर्थ कोरिया को, लेकिन उससे us को क्या प्रॉब्लम था जो उसने उनको सैंक्शन कर दिया, ये कहना था China का। इसे कहा उन्होंने लॉन्ग आर्म जुरिस्डिक्शन कि ओरिजिनेट जो इक्विपमेंट हो रहे हैं वो किसी और कंट्री में हो रहे हैं, कंपनी किसी और कंपनी की है, जा रही है किसी थर्ड कंट्री को, तो उसमें आपकी जुरिस्डिक्शन कहाँ से आ गई जो आप हम पे सैंक्शन लगा रहे हो, हमारी कंपनी पे सैंक्शन लगा रहे हो। तो ये China का स्टेटमेंट था और इसीलिए China अभी बौखलाया हुआ है पूरी तरह से और इसीलिए इन्होंने ये बिल पास किए हैं। अब यहाँ पर इस बिल के बाद यूरोपियन यूनियन के चेंबर ऑफ कॉमर्स जो है, यहाँ के मेंबर्स ने कहा है कि ये एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि इससे China में जो भी यूरोपियन यूनियन के कंपनीज काम कर रहे हैं, चाहे BMW हो, बहुत सारे ऑटोमोटिव कंपनीज है, इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स की कंपनीज है, बहुत सारे हैं, तो इन लोगों को अब यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट अपना बढ़ाने में दिक्कत आएगी और यहाँ पर एक डर बैठा रहेगा कि पॉलिटिकल वार में, राजनीतिक लड़ाई में सेक्रीफाइस होगा, सेक्रीफाइशियल पॉन की तरह यूज किया जाएगा कमर्शियल कंपनीज को। यानी कि जब भी China और यूरोपियन यूनियन या China और यूनाइटेड स्टेट्स ये सब की लड़ाई होगी, sanctions लगेंगे इधर से और उधर से, तो उसमें बलि चढ़ेगी किसकी, तो कमर्शियल कंपनीज की। जो कंपनीज हैं उन पे बैन लगेगा, उनके काम को रोका जाएगा, उनके इन्वेस्टमेंट को कॉन्फिस्केट किया जाएगा, उनकी इंडस्ट्री बंद करवा दी जाएगी। तो यहाँ पर बलि चढ़ जाएगी कंपनीज की, जबकि लड़ाई रहेगी राजनीतिक। तो यूरोपियन यूनियन के चेंबर ऑफ कॉमर्स ने यह कहा है कि ये एक बहुत ही गलत अप्रोच है कि आप कमर्शियल कंपनीज को यहाँ पर as a sacrificial pawn use करेंगे, जबकि लड़ाई यहाँ पर पॉलिटिकल है। तो इस चीज़ पे सारे कंट्रीज़ को ध्यान देना चाहिए कि ऐसा ना हो, इससे इकोनॉमी हैम्पर करेगी, इससे डेवलपमेंट रुकेगा और इससे ओवरऑल ग्लोबल इकोनॉमी को धक्का पहुंचेगा, वहाँ पर इनकी प्रोग्रेस रुक जाएगी। इसीलिए यहाँ पर पॉलिटिकल और इकोनॉमिक फैक्टर्स को अलग रखा जाए। लेकिन ऐसा वर्ल्ड पॉलिटिक्स में होता नहीं है, क्योंकि इकोनॉमी बहुत बड़ी चीज़ है किसी भी कंट्री के पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए। और यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स में हमेशा देखा गया है, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, जो ट्रंप ने इलेक्शन जीता था अपना प्रेसिडेंशियल, उन्होंने अमेरिका फर्स्ट के ही स्लोगन पे जीता था और वहाँ पर इकोनॉमी एक बहुत बड़ा फैक्टर था उनके इलेक्शन जीतने में। और यहाँ पर अब वही चीज़ China भी कर रही है, वही चीज़ जो बाइडन भी कर रहे हैं, वही चीज़ यूरोपियन यूनियन भी कर रही है। तो आगे अब इसमें देखना है कि होता क्या है। तो अब देखते हैं कि ये बिल अब क्यों आ रहा है। तो जैसा कि देख रहे हैं कि China के ऊपर अभी बहुत सारे sanctions लग रहे हैं, चाहे हुआवे हो, जेड टी हो, टिकटॉक हो, बहुत सारे कंपनीज हैं। उसके बाद China के ऊपर ऐसा नहीं कि ये sanctions अभी लगे हैं, China के ऊपर पहले भी नाइनटीन नाइन्टीज़ में भी sanctions लगते रहे हैं, टू थाउजेंड्स में भी sanctions लगते रहे, लेकिन उस समय China इतना ज़्यादा डेवलप्ड नहीं था, इतनी ज़्यादा इसकी इकोनॉमी मजबूत नहीं थी कि ये रिटेलिएट कर सके। अब जाकर China इस पोजीशन में है कि वो रिटेलिएट कर सकता है। प्लस China के फेवर में बहुत सारे कंट्रीज हैं, जैसे कि पाकिस्तान हो गया, रसिया हो गया, नॉर्थ कोरिया है, ईरान है, इराक है। तो ऐसे में China के पास अभी एक वाइड गैमेट ऑफ कंट्रीज है जिनके साथ वो ट्रेड कर सकता है। और यही चीज China को एक पोजीशन ऐसा दे रही है कि अब वो रिटेलिएट कर सकता है us और EU के खिलाफ। पहले क्या होता था कि मेजर मार्केट जो चाइनीज गुड्स का होता था वो US, EU, South Asian countries और इंडिया, ये सब हुआ करते थे। बट अब Chinese belt and road initiative के फैलने के बाद से यहाँ पर परिस्थिति ये है कि टर्की, इजिप्ट, मतलब पूरा मिडिल ईस्ट इनके मार्केट में है। तो पूरा अफ्रीका में इन्होंने अपने पैर फैला रखे हैं, पैसिफिक रीजन में इनके पैर फैले हुए हैं, लैटिन अमेरिका में ये घुस चुके हैं। तो ऐसे स्थिति में यहाँ पर China को ये डर कम है कि अब मेरी इकोनॉमी मार्केट नहीं मिलने के कारण डाउन हो जाएगी। अब China को ये है कि अपनी एक इफेक्टिव स्टैंड दिखानी है, अपना एक पॉलिटिकल स्ट्रेचर दिखाना है वर्ल्ड वाइड सुपर पावर के साथ भिड़कर। तो यही चीज़ अब China कर रही है। अब वो इस पोजीशन में है इकोनॉमिकली, मिलिट्रीली और बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं पॉलिटिकली भी देखा जाए तो कि वो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एक हायर पोजीशन पे रह सकती है। इसीलिए China अब ये बिल लाई है कि हम अगर हम पे कोई भी कंट्री सैंक्शन लगाती है तो उसे काउंटर करने के लिए कैपेबल हैं। और आगे अब देखते हैं इसके बिल के जो पूरे टर्म्स एंड क्लॉजेस जो हैं वो सारे बाहर निकल कर आए नहीं हैं, क्योंकि इसे बहुत सीक्रेटली पास किया गया है। और यूरोपियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक ये भी इशू था कि इसे आपने पास तो कर दिया लेकिन इसके जो सारे क्लॉजेस हैं वो किसी को नहीं पता है, तो ऐसे में हमारा वर्क करना यहाँ पर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसे आप बहुत जल्दी रिवील कीजिए। और ये बहुत ही सीक्रेटली पास किया गया है, इसमें बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंसी नहीं बरती गई है और इसके कारण यहाँ पर जो इकोनॉमिक सेंटिमेंट्स हैं और जो दूसरे बिजनेस सेंटिमेंट्स हैं डिफरेंट कंपनीज के, वो हर्ट हो रहे हैं। तो इसीलिए इनको आप रिवील कीजिए। और आगे अब देखते हैं इसमें क्या निकल कर आता है। हमारे सोशल मीडिया चैनल्स पर हमें फॉलो करें, हमारे वेबसाइट पर डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं उन्हें भी आप ज्वाइन करें। सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में आपको रेगुलरली पता चलते रहे। हम डेली दो वीडियोस लेकर आते हैं, उसके बाद और भी डिफरेंट टॉपिक्स पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड यहाँ पर मटेरियल अवेलेबल रहता है, तो उन सब चीज़ों को आप यहाँ से अवेल कर सकते हैं, उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। Thank you very much and have a nice day.